सब्सक्राइब करें CGPSC Adda चैनल को for all government jobs related updates और side में bell icon को दुबाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा पर अभी फिल्हाल के लिए रोक लगा दी है तो इससे संब्दित जनकरी क्या क्या है इस पर हम देखने वाले हैं इनके पीछे कारण क्या है कि इस पर रोक लगाई गई है तो दोस्तों वीडियो को लाज तक जरूर दिखेगा यहां के लिए बहुत ज़्याद इंपॉर्टन तो दोस्तों इस एक्जाम को जो रोक लगाई गई है हाई कोट के द्वारा उसके पीछे मुख्य रुप से कारण यह बताई जा रही है पर दोस्तों यहां पर दिया गया है 36 गड़ लोग से आयोग की मुख्य परिक्षा 18 अक्टूबर से होने वाली थी जैसी का पूड़ेट पता ही होगा यहां पर दिया गया है लेकिन 2019 का जो राजय सीविल से एक्जाम हुआ इसमें प्री में पूछे गाए 8 प्रश्णों को लेकर 24 चात्रों जो है याचिका दाखी की थी चात्रीवर हाई कोड में जस्टिस गौतम भादूरी की सिंगल बैच ने मामले की सुनवाई करते हुए प्रश्णों पर प्रश्णों पर प्रश्णों पर जो है उत्तर गरत ले लिए जाते हैं या कई पर ऐसा भी होता है गलत हो जाता है उसे कैंसल कर दिया जाता है तो यह सब के विरूद जो है हम छात्रों को खड़ा होना पड़ेगा क्योंकि CGPSC कर क्या रहा है इस पर अभी सवाल उठने लगे हैं कि हर एक्जाम में जो है आपकी गलतिया है कंटिन्यू बढ़ती जा रही है और इसका पूरा पूरा खामियाजा जो है हम जैसे छात्री जो है जो अपनी तैयारी पूरी लगन के साथ करते हैं उन पर बढ़ता है क्योंकि आप जानती होंगे जो तैयारी कर रहे थे वो 18 तरिक जो है वो डेट को लेकर अपनी तैयारी को मेंटेन कर रहे थे लेकिन अब जो स्टे लगा अधिम से मैंने आपको एक छोटा सा अपडेट जो है वो देने की कोशिश की है और मैं उम्मीद करूंगा कि वीडियो आपको पसंद भी आया होगा तो दुस्तों करें वीडियो आपको पसंद रहे थे वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस जो गलतिया कर रहे हैं CGPC उसके अगेंज जो है अपनी बात जरूर रखें थेंक यू सो मच